हाय एवरीवन, मेरा नाम RITU JAIN है। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी Preparation भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज मैं आप सबके साथ QUANT section के लिए TO-DO LIST share करने आई हूँ कि आपकी प्री एग्जामिनेशन के लिए QUANT section की क्या TO-DO LIST रहनी चाहिए। आज मैं आप लोगों के साथ दो TO-DO LIST share करूँगी, एक उन स्टूडेंट्स के लिए जिनकी बैंकिंग जर्नी की जस्ट स्टार्ट है और एक उन स्टूडेंट्स के लिए जो ऑलरेडी Banking exams के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो या आप चाहते हो मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं TO-DO LIST बताऊंगी जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए, जिन्होंने जस्ट अभी बैंकिंग जर्नी अपनी स्टार्ट की है। तो सबसे पहले आपकी TO-DO LIST में फर्स्ट चीज़ रहेगी दिन में कि आप कैलकुलेशन बेस्ड सारी चीज़ों को रीड करें, जैसे कि स्क्वायर्स हो गए, टेबल्स हो गए, क्यूब्स हो गए, या फिर, अ, परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन हो गई। ये सब मैंने अपनी मैथ स्ट्रैटेजी वीडियो में सब कुछ डिटेल में बताया है। आप चाहें तो आई बटन में उस वीडियो का लिंक है, आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आपका सबसे पहला टास्क रहेगा ये सब कुछ रीड करना। सेकेंड टास्क आपका रहेगा, अगर आप जैसे कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, आपने कोई नया टॉपिक स्टार्ट करा है, सपोज कीजिए परसेंटेज है, तो परसेंटेज अगर आपने स्टार्ट करा है, हम सपोज करते हैं आपको तीन दिन लगेंगे उस टॉपिक को कंप्लीट करने में, तो आपने क्या करा, उस टॉपिक को तीन दिन अपनी TO-DO LIST में डिवाइड कर लिया। तो आज जैसे आप परसेंटेज कर रहे हैं तो आपने आज एक क्लास परसेंटेज की देख ली, उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए और सारा बेसिक सीख लिया उस टॉपिक का। उसके बाद आप बाकी के दो दिन उस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे अपनी TO-DO LIST में। तो आज आपने पहला काम क्या किया, आपने सबसे पहले कैलकुलेशन के लिए सब कुछ रीड करा। सेकंड आपने क्या करा, जिस टॉपिक के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं आपने वो टॉपिक अच्छे से आज के लिए पढ़ लिया और आपने उसके क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए साथ साथ, ठीक है। थर्ड थिंग आपकी रहेगी कि आप डीआई की एक क्लास देखेंगे, या तो आप डीआई की क्लास देख सकते हैं या आप चार से पांच different types of DI solve कर सकते हैं। अगर आप बेसिक सीख रहे हैं, अगर आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि डीआई किस टाइप की आती है, क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं, अगर आप बेसिक सीख रहे हैं तो आप डीआई के चार पांच टाइप्स की, हर टाइप की एक एक डीआई की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसके बाद फोर्थ चीज़ ये रहेगी कि आप जो मिसलेनियस चीज़ें आती हैं, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, अप्रॉक्सीमेशन हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, मिसिंग नंबर हो गया या नंबर सीरीज़ हो गया, इन सब की प्रैक्टिस करेंगे। तो जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं उनकी ये रहेगी TO-DO LIST। और जैसे ही आप एक वीक कंप्लीट कर लेंगे अपनी Preparation स्टार्ट किए हुए, तो आप एक वीक के बाद एक सेक्शनल अटेम्प्ट करेंगे और देखेंगे जो जो आपने टॉपिक्स किए हैं उनको एनालाइज करेंगे कि कहीं वहाँ तो आपकी गलती नहीं हो रही, उसमें इम्प्रूवमेंट हो रही है नहीं हो रही। आप उस चीज़ को देखेंगे। जो आपने पढ़ा है उसके अंदर मिस्टेक नहीं आनी चाहिए। जो अभी तक आपने पढ़ा नहीं है वो अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा तो कोई इशू नहीं है अगर उसमें टाइम लग रहा है, बट जो चीज़ आप कवर कर चुके हैं वो चीज़ आपकी अच्छे से सॉल्व होनी चाहिए। अब हम सेकेंड पार्ट पे आ जाते हैं वीडियो के। अब हम बात करेंगे जो लोग ऑलरेडी कुछ टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं उनकी क्या To-DO LIST रहनी चाहिए। जो फर्स्ट पॉइंट है कि हमें कैलकुलेशन के लिए स्क्वायर्स, टेबल्स, रूट्स और percentage to fraction table, divisibility, ये सब कुछ सेम रहेगा न्यू एस्पिरेंट्स के लिए भी और जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी। अब सेकंड पार्ट में आता है जो लोग ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं उनका सेकंड पार्ट ये होगा कि वो डीआई की डेली प्रैक्टिस करेंगे। या तो वो डीआई की क्लास देख सकते हैं। जैसे जब मैं Preparation कर रही थी तो मैं आशीष अरोड़ा सर की अनअकैडमी पे डीआई की पूरी एक कोर्स देखती थी, उसके अंदर मैं अपनी क्लासेस डेली करती थी, डेली एक क्लास करती थी, उसमें थ्री टू फाइव डीआईज होते थे, उनकी डेली प्रैक्टिस करती थी। उसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट थर्ड पॉइंट है कि आशीष सर अपने टेलीग्राम चैनल पे डेली एक चेकलिस्ट डालते हैं। उस चेकलिस्ट के अंदर अर्थमेटिक के क्वेश्चंस, डीआई के क्वेश्चंस, मिसलेनियस क्वेश्चंस जैसे क्वाड्रेटिक हो गया, मिसिंग नंबर हो गया, या फिर सिंप्लीफिकेशन हो गया, अप्रॉक्सीमेशन हो गया, इस सब के क्वेश्चंस होते हैं। आपको डेली वो पीडीएफ प्रैक्टिस करनी है, उसको पूरा सॉल्व करना है डेली। और फोर्थ और लास्ट पॉइंट हो गया कि आपको सेक्शनल करना है और सेक्शनल करने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट उसको बहुत अच्छे से एनालाइज करना है, अपनी मिस्टेक्स को देखना है। और सेक्शनल के साथ साथ अगर आप दिन का एक मॉक कर रहे हैं तो उसमें भी आपकी Quants की प्रैक्टिस हो जाएगी। और अगर आपको उसके अलावा किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे क्वेश्चंस चाहिए हो तो मैं एक बुक रेफर करती थी आशीष सर की, दिस इज़ द बुक। आप इससे भी क्वेश्चंस, आप इससे भी डेली क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी वैरायटी है क्वेश्चंस की। ये जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं वो भी कर सकते हैं या जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं वो भी कर सकते हैं, आप दोनों कर सकते हैं इस चीज़ को। सो आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। आप To-DO LIST के अकॉर्डिंग एक हफ्ता पढ़ के देखिए, देखिए कि कुछ इम्प्रूवमेंट हो रही है क्या, आपकी स्पीड अच्छी हो रही है क्या, या आप जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं क्या। आप इसे एक से दो हफ्ते फॉलो करके देखिए, आप धीरे-धीरे इम्प्रूव करने लग जाएंगे QUANT SECTION में। कुछ और भी क्वेरी हो तो प्लीज़ लेट मी नो और please do subscribe to my channel. Thank you, have a nice day.